हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक छोटा सा video about blood vessels. Blood vessels की बात करें तो blood vessels mainly two types की होती हैं। टू टाइप्स की होती हैं। पहली होती है Artery और दूसरी होती है vein. Artery and veins होती हैं। Artery की बात करें तो Artery की डेफिनेशन होती है artery takes blood away from heart to the body. बोल सकते हैं कि Artery का काम होता है हार्ट से ब्लड को लेके जाना बॉडी के टिश्यू तक, बॉडी के हर टिश्यू तक लेके जाना होता है। अगर veins की बात करें तो veins होती है वो ब्लड को टिश्यू से हार्ट की तरफ लेके जाती है। तो हम बोल सकते हैं बॉडी या फिर टिश्यू से ब्लड को लेके जाती है कहाँ, हार्ट के पास में। ये Artery और veins की मेन डिफरेंस होता है। अगर हम मेनली बात करें Artery और veins में जो लेयर्स होती हैं, हम बोल सकते हैं कि लेयर्स होती हैं, layers of blood vessels. Blood vessels में आपकी Artery और वेन दोनों आ जाएंगी। तो कितनी होती हैं, थ्री लेयर होती हैं। थ्री लेयर्स होती हैं, जिनमें पहली है टूनिका एडवेंशिया, दूसरी है टूनिका मीडिया, तीसरी है टूनिका इंटीमा। इस तरह से Artery और veins में तीन blood vessels होती हैं। सबसे जो आउटर मोस्ट लेयर होती है, जो एडवेंशिया है वो आउटर मोस्ट लेयर है, जो आप डायग्राम में देख सकते हैं। ये जो रेड कलर की आपको दिख रही है ये Artery है, और जो ब्लू कलर में दिख रही है वो आपकी veins है। तो जो आउटर मोस्ट लेयर है उसको आपने बोला टूनिका एडवेंशिया, जो बनी होती है कोलेजन एंड इलास्टिक फाइबर की, जो बनी होती है कोलेजन एंड इलास्टिक फाइबर की। फिर बाद में टूनिका मीडिया की बात करें तो ये जो मिडल लेयर होती है, ये आपकी Artery और veins दोनों में आप देख सकते हैं ये मिडल लेयर है, तो आप बोल सकते हैं मिडल लेयर हो गई, ये आपकी मिडल लेयर होगी। किसकी बनी होती है ये, मसल्स की बनी होती है। कौन सी मसल, स्मूथ मसल। काम क्या होता है मसल्स का, एक ही काम होता है, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। फिर हम बात करते हैं टूनिका इंटीमा। जो टूनिका इंटीमा है वो इनर मोस्ट लेयर होती है। आप देख सकते हैं Artery और वेन दोनों में आप देख सकते हैं। तो ये होती है आपकी इनर मोस्ट लेयर होती है। किसकी बनी होती है, एंडोथीलियल की बनी होती है। इस तरह से ये तीनों लेयर आपकी कंप्लीट होती है, tunica adventitia, tunica media and tunica intima. फिर हम बात करें Artery का जो स्मॉलेस्ट पार्ट होता है उसको आपने आर्टीरियोल्स कहते हैं, और जो veins का स्मॉलेस्ट पार्ट होता है उसको आप वेन्यूल्स बोलते हैं, और इन दोनों का जंक्शन जहाँ पर होता है उसको आप कैपिलरीज बोलोगे। तो Artery और veins, Artery का स्मॉलेस्ट पार्ट आर्टीरियोल्स, वेन का स्मॉलेस्ट पार्ट वेन्यूल्स, और वेन्यूल्स उनका दोनों का जंक्शन होता है उनको हम कैपिलरीज बोल सकते हैं। डायग्राम से आप समझ सकते हैं। ये सबसे पहले आपकी Artery निकली, फिर Artery से आर्टीरियोल्स, आर्टीरियोल्स से फिर कैपिलरीज, कैपिलरीज के बाद में आपकी वेन्यूल्स, वेन्यूल्स के बाद में आपकी वेन। इस तरह से Artery और वेन दोनों कैसे जुड़ती हैं और बीच में एक जंक्शन बनाती है वो कैपिलरीज के द्वारा। तो कैपिलरीज की बात करें तो capillary के पास में अगर capillary की बात करें तो सिंगल लेयर होती है इसके पास में, सिंगल लेयर ऑफ एंडोथीलियल। किसकी बनी होती है? एंडोथीलियल, जिसका काम क्या होता है? P S A, P for protection, S for secretion और ए फॉर अब्जॉर्प्शन। ये इनका काम होता है। फिर हम जो मेन Artery और वेन है उनके डिफरेंस की बात करें तो Artery का जो, जो आपका ल्यूमन है वो कम होता है कंपेयर देन वेन, क्योंकि इसमें जो मस्कुलर लेयर होती है वो थिक होती है Artery के अंदर, और जो veins के अंदर मस्कुलर लेयर होती है वो थिन होती है। ये मस्कुलर लेयर थिक इसलिए होती है क्योंकि इसमें Artery के अंदर प्रेशर, आपका जो प्रेशर है वो Artery की बात करें तो ज़्यादा रहता है, और veins की बात करें तो प्रेशर कम रहता है, क्योंकि यहाँ ये डायरेक्ट हार्ट से निकलता है और ये हार्ट के पास मिलता है। फिर और डिफरेंस की बात करें तो वाल्व की बात करें, वाल्व की बात करें तो Artery के पास वाल्व नहीं होते हैं और veins के पास में वाल्व होते हैं। और इस तरह से ये इनका जो थोड़ा सा और डिफरेंस था वो आपने देखा। इस तरह से वीडियो ख़त्म करते हैं। Thank you for watching.